क्या आपके घर पर धन की समिस्या बनी रहती है क्या ओम साहिराम एक अजीब उपाई बता रहा हूँ आप इसे करेंगे तो सारी समिस्या का निदान ओसाहि कर देगा जो आपको मैं पताने जा रहा हूँ एक मट्की के हंडी में सवा किलो साबुत मुंग और एक हंडी पर सवा किलो नमक घर में बुद्वार के दिन ऐसे जगा में इसे आप लग दीजिए ताकि आपके हाँ जो ठन लुका हुआ है वो आना सुरू हो जाएगा ओम साहिराम ओम साहिराम अगर आपके यहाँ आपके कारोबार में धन लाब की स्थिति बन नहीं है धन लाब की स्थिति बन नहीं है और उस इस्थिति पर धन आपको प्राप्त नहीं हो रहा है तो साहिराम एक ऐसा उपाय आपको बता रहा हूं कि आप इस उपाय को करेंगे तो निशित वो इस्थिति भी बन जाएगी और धन आपको प्राप्त हो जाएगा आप गोपी चंदन को नौ डालियों में लेकर केले के विच्छ में पीले धागे से टांग दीजिए और उसके बाद आप ऐसा चमतकार देखिंगे आप काईसा धन आपके पास नहीं आता है ये अजूबा उपाय बहुत चमतकारी उपाय है इसको साहि का ही चमतकार समझे आप इसको करिये आप अगर किसी की फेट्री हो या कार खाने है उसका भूमी पूजन कराते हैं एवां उद्घाटन कराते हैं उस समय पूल दिशा में एचानी की नाग को बना कर वहाँ पार गड़ा दीजिए आप देखिए इतना भैनक आपका फेट्री का धन्दा चमकेगा ये साहिन का जमतकार समझेंगे आप आप इस उपाय को जरूर करिए फेट्री कार में निर्मार कार की प्रगती के लिए अगर आपके फेट्री कार में निर्मार कार की प्रगती के लिए पोग्रेश करना है तो पुस्पर नच्छत्र के दिन जहां आपकी आफिस है वहाँ पर एक अनार का पौधा रोपल कर दीजिए आपकी फेटी का कारोबार इतना जोडर सिरीगलेस होगा कि साई वहाँ भी आपको चमतकार दिखाएंगे इस उपाय को भी आप करिए अजयोब उपाय है अगर बेवसाई में अगर आप बेवसाई कर रहे हैं हर समय आप में हानी हो रहा है और उसके बचने के लिए आपको एक उपाय बता रहा हूँ कि बरगत के जड़ को लाकर उसमें रेशनी धागों से लाल चंदन में रंकर दुकान के मुख्य द्वार के समीब बांध कर लटका दो आपके वहिसाई की प्रगती का स्रीगलेस हो जाएगा ओम साहिराम ओम साहिराम तो आज यह जो उपाय आपको बताया हो इसको करिये और सिरिषाई बाबा शेव आश्रम में सिरिषाई जीवन बाला का जो लाइफ है इसको जादा से जादा भड़ों को आप शेयर करिए ताकि यह आश्रम भब धाम बनके आपके सब सहयोग का एक प्रतीग बने ओम साहिर झाल